Hi friends, myself doctor Shashi Boricha आपका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको एक्सप्लेन करूँगी एक होम्योपैथिक मेडिसिन जिसका नाम है लाइकोपोडियम। मैं आपको बताऊँगी कि इसका स्फेयर ऑफ एक्शन क्या है, क्लिनिकली आप कौन कौन सी कंडीशन में इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं, इसके अलावा आपको कौन से डोज में ये मेडिसिन यूज़ करनी चाहिए। लेकिन उससे पहले आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लाइकोपोडियम एक प्लांट किंगडम की मेडिसिन है। ये, ये एक पॉलीक्रेस्ट रेमेडी है जिसका मतलब है कि ये बॉडी के कई सारे ऑर्गन और सिस्टम में वर्क करती है। जैसे कि ये डाइजेस्टिव ट्रैक के लिए यूज़ की जाती है। इसके अलावा अगर किसी पर्सन को रूमेटिक पेन है तो ऐसे लोग इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। यूरिनरी कंप्लेंट्स के लिए भी इस मेडिसिन को यूज़ किया जाता है और सेक्सुअल प्रॉब्लम्स के लिए भी आप इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। लाइकोपोडियम पेट की समस्या के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़ की जाती है। जैसे कि अगर किसी पर्सन को ब्लॉटिंग की कंप्लेन रहती है, उन्हें ऐसा फील होता है कि उनका जो पेट है वो डिस्टेंटेड हो चुका है, एसिडिटी की प्रॉब्लम रहती है या फिर उन्हें डायरिया, कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम रहती है, तो ऐसे लोग इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। लाइकोपोडियम में ऐसा देखा जाता है कि सारी प्रॉब्लम्स उन्हें शाम को शुरू होने लग जाती है। जैसे कि चार बजे से आठ बजे के बीच में उन्हें काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स होती है। स्पेशली उन्हें डाइजेस्टिव ट्रैक से रिलेटेड प्रॉब्लम होती है, तो ऐसे लोग इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। लाइकोपोडियम लीवर से रिलेटेड बीमारियों के लिए भी यूज़ की जाती है। अगर किसी पर्सन को फैटी लीवर की कंप्लेन है तो ऐसे लोग इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। कई बार ऐसा देखा जाता है कि लीवर एंजाइम्स बॉडी में बढ़ने लग जाते हैं, जिसके वजह से पर्सन को काफ़ी सारे सिम्टम आ सकते हैं। उन्हें वॉमिटिंग हो सकता है, उन्हें डायरिया की कंप्लेन हो सकती है या फिर उन्हें इनडाइजेशन की प्रॉब्लम हो सकती है, तो ऐसे लोग इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। लाइकोपोडियम मेडिसिन आप यूज़ कर सकते हैं अगर किसी पर्सन को कोई इन्फेक्शन हुआ है, जैसे कि लीवर में अगर किसी भी तरीके का इन्फेक्शन है और लीवर प्रॉपरली वर्क नहीं कर रहा है, तो आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको स्टमक में कोई इन्फेक्शन हुआ है, कोई बैक्टीरियल या फिर वायरल इन्फेक्शन, तब भी आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। Lycopodium medicine sexual related complaints के लिए भी यूज़ की जाती है। अगर किसी भी मेल या फिर फीमेल को कोई भी सेक्सुअल प्रॉब्लम हो तो वो इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। सेक्सुअल प्रॉब्लम जैसे कि मेल्स को इरेक्टाइल डिसफंक्शन हो सकता है, तो ऐसे मेल इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। इरेक्टाइल डिसफंक्शन एक कंडीशन है जिसमें पर्सन को इरेक्शन फील नहीं होता है या फिर अगर उन्हें इरेक्शन होता है तो वो उसको मेंटेन नहीं कर पाते हैं, तो ऐसी कंप्लेंट्स में आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा अगर किसी मेल को प्री मैच्योर इजैकुलेशन की कंप्लेन है जिसमें सीमेन बहुत जल्दी रिलीज़ हो जाता है, तो ऐसे मेल इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। लाइकोपोडियम मेडिसिन स्पर्मेटोरिया के लिए भी बहुत यूज़फुल मेडिसिन है। अगर किसी मेल को विदाउट सेक्सुअल एक्टिविटी इनवॉलेंट्री तरीके से सीमेन आउट हो जाता है तो ऐसे मेल इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। लाइकोपोडियम मेडिसिन वो लोग भी यूज़ कर सकते हैं जिनको जो इनफर्टिलिटी से सफ़र कर रहे हैं, जैसे कि मेल्स जिनकी बॉडी में स्पर्म काउंट काफ़ी कम होते हैं, जो लोग ओलिगोस्पर्मिया या फिर एजोस्पर्मिया जैसी कंडीशन से सफ़र कर रहे हैं, ऐसे मेल इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। लाइकोपोडियम मेडिसिन बॉडी में टेस्टोस्टेरोन हार्मोन को इंक्रीज़ करने में हेल्प करता है। तो अगर कभी भी किसी मेल की बॉडी में हार्मोन कम हो रहा है, उससे रिलेटेड उन्हें कोई भी बीमारी हो रही है, तो वहाँ पे आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। लाइकोपोडियम मेडिसिन एलोपेशिया के लिए भी यूज़ की जाती है। कई बार ऐसा देखा जाता है कि थर्टी या थर्टी फाइव एज के बाद मेल्स के जो हेयर है वो फॉल होने लग जाते हैं, सीवियर एलोपेशिया होने लग जाता है, तो ऐसी कंडीशन में मेल्स इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। लाइकोपोडियम मेडिसिन आप लॉस ऑफ लिबिडो के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको सेक्सुअल एक्टिविटी का बिल्कुल भी मन नहीं करता या फिर कोई भी एक्टिविटी के बाद आप फिज़िकली मेंटली काफ़ी ज़्यादा वीक फील करते हैं, तो आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। लाइकोपोडियम मेडिसिन यूरिनरी कंप्लेंट्स के लिए भी यूज़ की जाती है। अगर किसी पर्सन को किडनी में स्टोन हो चुका है, उन्हें बहुत ज़्यादा पेन होता है यूरिनेशन के टाइम में, बर्निंग फील होता है, तो ऐसे मेल इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। लाइकोपोडियम मेडिसिन का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सिम्टम है कि इनके यूरिन में आपको रेड कलर का सैंड लाइक पार्टिकल्स दिखाई देंगे। लाइकोपोडियम उन लोगों के लिए बहुत ही यूज़फुल मेडिसिन है जिनको रिकरेंट यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन होता रहता है। किसी भी रीज़न के वजह से अगर आपको बार-बार यूरिनरी सिस्टम में आपको इन्फेक्शन हो रहा है, आपको यूरिनेशन में बर्निंग होती है, पेन होता है, कई बार आपको ऑफेंसिव डिस्चार्ज भी हो सकता है यूरेथ्रा से, तो ऐसी कंडीशन में आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। लाइकोपोडियम मेडिसिन बोन से रिलेटेड कंप्लेंट्स के लिए भी यूज़ की जाती है। अगर आपको बहुत ज़्यादा दर्द होता है, हड्डियों में स्वेलिंग होने लग जाती है आपको, तो आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। अगर कोई पर्सन को ऑस्टियोआर्थराइटिस की कंप्लेन है जिसमें आपकी बॉडी में कैल्शियम कम होने लग जाता है, या फिर आपको रूमेटॉइड आर्थराइटिस की कंप्लेन है। रूमेटॉइड आर्थराइटिस एक ऑटो इम्यून बीमारी है जिसमें बॉडी का इम्यून सिस्टम अपने ही सेल्स को डैमेज करने लग जाता है, तो इसमें काफ़ी सीवियर पेन होने लग जाता है, स्वेलिंग होने लग जाती है, पर्सन को चलने फिरने में प्रॉब्लम होती है, तो ऐसी कंडीशन में आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। Lycopodium medicine female related complaints के लिए भी यूज़ की जाती है। अगर किसी फीमेल के हार्मोन्स कम हो रहे हैं, उसके बाद उन्हें कोई भी सिम्टम आ रहे हैं, जैसे कि मेंसेस से रिलेटेड अगर उन्हें कोई सिम्टम आते हैं, मेंस्ट्रुएशन इरेगुलर हो गया या फिर एक्सेसिव ब्लीडिंग होने लग गई है, तो ऐसी फीमेल इस मेडिसिन का यूज़ कर सकती है। कई बार ऐसा देखा जाता है कि फीमेल्स को सेक्सुअल एक्टिविटी में इंटरेस्ट नहीं होता है, उनको लैक ऑफ लिबिडो की कंप्लेन होती है, तो ऐसी फीमेल इस मेडिसिन का यूज़ कर सकती है। लाइकोपोडियम मेडिसिन वजाइनल ड्राइनेस के लिए भी यूज़ की जाती है। अगर किसी फीमेल को बिल्कुल भी लुब्रिकेशन नहीं होता है किसी भी रीज़न की वजह से, चाहे वो एडवांसिंग एज हो या फिर लैक ऑफ हार्मोन हो, तो ऐसी फीमेल इस मेडिसिन का यूज़ कर सकती है।
Lycopodium मेडिसिन साइकोलॉजिकल इश्यूज़ के लिए भी यूज़ किया जाता है। अगर किसी पर्सन को एनजाइटी या फिर डिप्रेशन की कंप्लेन है तो ऐसे लोग इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। अब मैं आपको इसका डोज बता देती हूँ कि आखिर आपको कौन से डोज में इस मेडिसिन को यूज़ करना चाहिए। लाइकोपोडियम आपको थर्टी पोटेंसी में यूज़ करना चाहिए। अगर आप इस मेडिसिन को थर्टी पोटेंसी में यूज़ करते हैं तो आपको फोर फोर ड्रॉप दिन में दो बार डायरेक्ट अपने टंग के ऊपर इस मेडिसिन को यूज़ करना होगा। सो फ्रेंड्स, ये था लाइकोपोडियम। मैंने आपको बताया कि क्लिनिकली आप कौन कौन सी कंडीशन में इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं और आपको कौन से डोज में इस मेडिसिन को यूज़ करना चाहिए। तो अगर आप किसी भी कंडीशन के लिए मुझसे कंसल्ट करना चाहते हैं तो आप मुझे मेरे व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करूँगी। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो आप प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जब बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.